इसे ऐसा कहें, जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं, 17 जुलाई, विश्वास की घोषना, मैं घोषना करता हूँ कि मैं विशेश, असदारन और आलोकिक हूँ, मैं घोषना करता हूँ कि मैं अपने कर्म को विश्वास की पीछे रखता हूँ, इश्वर ने मेरी दिल में जो क करता है, वो अनंत काल के लिए अपने अद्बुद वादो को मेरे लिए पूरा करता है, यह मेरी घोषना है, दीविय स्वस्ती की स्विकार रोकित, मुझे येश्यू के नाम के खातिर, धर्मिक्ता के मार्ग में निर्देशित किया गया है, मेरी रास्ते में कोई मेरे पत्में है जीवन, स्वस्त, आशिर्वाद, शांती और सम्रदी, मैं परमेश्वर की आत्मा के साथ चलता हूँ, और मैं लगातार उसके द्वारा जीवन के अधी गौरफ शाली और उच्छ शेत्र में पहुचाया जाता हूँ, हालेलुया, मेरे पास वह होगा, जो मै कहूंगा, येशु के नाम में मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं ईश्वर का प्रिय हूँ, मैं ईश्वर और मानव जाती का क्रिपा पात रहूँ, मैं वहीं बोलता हूँ, जो मैं देखना चाता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ, मैं अपने प्रभू के दर्बार में ताड की पेड की तरह फलता फुलता हूँ, मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा म में फल उत्पन करता हूं मैं प्रभू में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूं और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फुलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूं वह येशु के नाम में समिर्द होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीहा येशु में हर आद्मितिक आशिरवात का प्राप्त करता हूं मैं एक आत्मा हूं मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक बहुती शरीर में रहते है मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मे परमेश्वर का अविनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा स्पस्ट और व्यक्त होता है। सामन्य वेंटिलेशन और परफिशन अनुपात बनाये रखने के लिए बात करता हूँ। मैं अपनी किड्नी, लीवर और अगनशायों को पुर्नता बोलता हूँ। मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है। मेरी हडिया, जोड और काटिलेश, सरेखित, मजबूत और डिड मेरे पूरे उपरी और नीचले अंग उतकुरुष रूप से कारिय करते हैं। मेरी आखे स्वष्ट रूप से और पुरी तरह से देखती हैं और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन। मेरी तवचा एक नवजा शीश्यों और इश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी स्वस्थ मेरे बालों के रूम कज गए हैं। मैं अपने बालों को स्थर रहने की आग्या देता हूँ और जहां वृद्धी की आविशक्ता होती हैं मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूँ। मेरे दात, मसूडे, जबडे की हडिया और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स पदार्तों को पचाने, अपशोशित करने और आत्मसाथ करने में सक्षम है और चयापची, अपशित, उत्पाद, नीमित रूप से उसरजित होते हैं। मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितलता, गपशप, आलस, अधिक नीन, सुस्ती और बाद्यकारी खरीदारी में सभी प गनाया है, वो मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसलिए खात पदार्तों, दूल, जानवरों, आदी, अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है, इश्वर ने मुझे इन सारी चेज़ों पर अधिकार दिया है, मेरा प्रजनन तंत्र प्रयात मात्र में और अच्छी ग अधिकार नहीं है, जिसके लिए इश्वर ने इसे कारिय करने के लिए बनाया है, और मैं मेरी शरी में किसी भी प्रकार की खरावी और विकृती को यश्यू के नाम पर मना करता हूं, आमेन, मेरा संपुर्न मानव शरी रचना विज्यान, चया पच्छी और शरी क्रिया वि मुझे पता है के मैं जानता हूं, पवित्र आत्म इश्वर मुझे प्यार करते है, मुझे पता है के मैं जानता हूं, आमेन